दोस्तों आज के वीडियो में हम आपको सिखाएंगे कि कैसे आप अपने मोबाइल नंबर पर call forwarding स्टार्ट कर सकते हैं। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे मोबाइल नंबर पर ज़रूरी का कॉल आने वाला होता है, लेकिन हमारा मोबाइल चार्ज भी नहीं रहता है और ऐसे में हम लोग चाहते हैं जो कॉल हमारे मोबाइल नंबर पर आए उसे हम अपने दूसरे मोबाइल नंबर पर फॉरवर्ड कर सके, या फिर दोस्तों आप किसी और वजह से अपने मोबाइल नंबर का या फिर किसी और के मोबाइल नंबर का call forward करना चाहते हैं किसी दूसरे नंबर पर, लेकिन आप लोगों को तरीका नहीं पता है कि कैसे call forward किया जाता है। और दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही जो वीडियो के नीचे लाल कलर का बटन दिखे उस पर क्लिक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही उस घंटे वाले बटन पर क्लिक करके ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। इससे यह होगा हमारे नए नए वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को हम करते हैं स्टार्ट। दोस्तों call forwarding स्टार्ट करने के लिए मैं आपको इस वीडियो में दो तरीका बताऊंगा। पहला सेटिंग के मदद से कॉल forward करने का और दूसरा कोड के मदद से call forward करने का। तो चलिए मैं आपको सबसे पहला तरीका बताता हूं, सेटिंग के मदद से call forward करने वाला। तो उसके लिए आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ऐप को ओपन कर लेना है और ओपन कर लेने के बाद call forward वाले ऑप्शन को ढूंढने के लिए सर्च पर क्लिक करना है और सर्च पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिखना है call forward. अगर दोस्तों call forward लिखने के बाद अगर आपके मोबाइल में यहाँ पर नीचे call forward का ऑप्शन आता है तो उस पर क्लिक कर देना है। अगर दोस्तों आपके मोबाइल में call forward लिखने के बाद call forward का ऑप्शन नहीं आता है तो आपको सेटिंग को अपने मोबाइल में बंद कर देना है। सेटिंग वाले ऐप को बंद करने के बाद आपको अपने मोबाइल में कॉलिंग ऐप को ओपन करना है और ओपन कर लेने के बाद यहाँ पर थ्री डॉट देखने को मिलेगा तो इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद कॉल सेटिंग नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा तो इस पर क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आना है और नीचे आने के बाद call forward नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा तो इस पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जब आप सेटिंग के मदद से या फिर कॉलिंग ऐप के मदद से call forwarding वाले ऑप्शन में आ जाएंगे तो यहाँ पर चार ऑप्शन देखने को मिलेगा, always forward, when busy, when unanswer, when unreach. तो call forward स्टार्ट करने के लिए ऑलवेज फॉरवर्ड पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर वो नंबर डाल देना है जिस नंबर पर आप अपना call forward करना चाहते हैं। तो चलिए हम भी यहाँ पर एक नंबर डाल देते हैं जिस पर अपना call forward करना चाहते हैं। तो जैसे कि दोस्तों हमने ये नंबर डाल दिया है और इस नंबर पर अपना call forward करना चाहते हैं तो टर्न ऑन पर क्लिक कर देंगे।
इतना करने के बाद मेरे उस नंबर पर अब मेरा call forward start हो चुका है। तो सेटिंग के मदद से आप इस तरीके से call forward स्टार्ट कर सकते हैं। अब चलिए मैं आपको बताता हूं कि कोड के मदद से कैसे call forward स्टार्ट किया जाता है। तो दोस्तों कोड के मदद से call forward स्टार्ट करने के लिए अपने मोबाइल में कॉलिंग ऐप को ओपन करना है और ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है जो नंबर कुछ इस तरह का होगा। ये नंबर डाल देने के बाद आप जिस भी मोबाइल नंबर पर अपना call forward करना चाहते हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल देना है। मोबाइल नंबर डाल देने के बाद लास्ट में हैश डाल देना है और हैश डाल देने के बाद अगर आपके मोबाइल में दो सिम है तो आप जिस भी सिम नंबर पर call forward शुरू करना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए हम सिम वन पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक कर देने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे बता दिया गया है कि आपका call forwarding सक्सेसफुल रजिस्टर हो चुका है। अब मेरे पास कोई भी कॉल करेगा मेरे मोबाइल नंबर पर तो जिस नंबर पर मैंने call forwarding स्टार्ट किया है उस नंबर पर कॉल जाएगा, मेरे नंबर पर कॉल नहीं आएगा। दोस्तों अगर आप चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक नंबर डालना है जो आप यहाँ पर देख सकते हैं। नंबर डाल देने के बाद उसी सिम के ऊपर आपको क्लिक करना है जिस सिम से आपने call forwarding स्टार्ट किया था। तो हमने सिम वन सिलेक्ट किया था तो सिम वन पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मुझे बता दिया गया है कि आपका कॉल इस नंबर पर फॉरवर्ड कर दिया गया है। तो इस तरीके से आप call forwarding नंबर चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों ये तरीका था call forwarding स्टार्ट करने का, कैसे call forward किया जाता है। तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम मिलते हैं आपसे जब तक अगले वीडियो में।